जय श्री कृष्णा मित्रो स्वागत है आपका उची तुपाई चैनल में और आज मैं आपके लाया हूँ चंदर गरेंड पर की जाने वाला सबसे आसान और सबसे सटीक चमतकारी वशिकरन और उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि चंदर गरेंड पर मंतरों की सिद्धिया पराप्त की जाती है बस और कुछ नहीं किया जाता और आप ऐसा कोई कार्य करते हैं तो इसकी हानी आपको जरूर ही जरूर मिलेगी आपको जभी मैं आपसे रिक्वैश कर रहा हूँ कि ऐसा कोई उपाई बिलकुल भी मत करना चंदर घ्रेन का जो समय होता है उस समय पे आपको खाली मंतरु का जाप करना है मंतर सीध करना है और ऐसा कोई कारे मत करना तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ चमतकारी वशिकरन तो जो मैं आपको ये मंतर बता रहा हूँ आपको तो जो समय है ग्रहन काल का वो पाच बज़े से लेके नो बज़े के बीच में है आज मैं आपको एक मंतर बता रहा हूँ जिसका आपको बस खाली मंतर सीध करना है ध्यान से सुनना मंतर को मंतर इस प्रकार है ओम हिरिंग मोहिनी स्वाहा नाम मैं वशी कुरू जहाँ पर मैंने मंतर में नाम का उचारन लिया है महाँ पर आपको उस इंसान का नाम लेना है जिसका आपको वशी करन करना है और इस मंतर का जाब आपको ग्रेंड काल के समय में जो चार घंटे मैंने आपको समय बताया है शाम के पाच बज़े से लेके रात्री 9 बजे के बीच में आपको 10,000 बार इस मंदर का जाप करना है वो किस तरह से करना है मैं आपको बता दू एक आपको दिया जलाना है और जो तेल लेना है आपको चमेली का तेल लेना है और आप एक दूनी जला लीजिए जिसकी खश्बू बहुत ही अच्छी हो और आपको एक कमरे में बैठके इस मंदर का जाप करना है और जो मैंने आपको ये मंदर बताया है इसकी संख्या 10,000 है 10,000 जाप करते ही आपका मंदर सिद्ध हो जाएगा और फिर आप किसी भी दिन कोई भी खाने की चीज हो या पानी हो किसी भी चीज के उपर आप इस मंदर का जाप 108 बार करना है और फोक मार देना है और वो चीज आपकी सिद्ध हो जाएगी और फिर किसी भी इनसान को वो चीज खाने के लिए दे दोगे तो उसका वश्यकरन हो जाएगा और ध्यान रखना कि आसन जो लेना है आपको लाल कलर का आसन हो आपका और लाल कलर के कपड़े पहनने है और ये मंदर ऐसा नहीं है कि पूरुष करे या फिर इस्तिरिया करे कोई भी समंदर का जाब कर सकता है मतापिता आपने बच्चों के लिए भी ये जाब कर सकते हो और आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी और प्लिस इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जादे से जादा शेयर कर दीजिए जीवन में जिन को वी समझे है उन तक ये वीडियो को सके और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए तक इतन्तर मंतरियंदर की सही जानकारी आपको मिले और मैं आपके लिए ऐसे ही जानकारी और भी लाता रहूँ आगे भी और आपको ऐसी ऐसी बाते बताऊंगा तो अंतर मंतर के बारे में जो आपको कोई नहीं बताएगा कभी भी